Hello guys, welcome to forex salary channel और इस वीडियो में आपका स्वागत है। तो एक अनदर शॉकिंग न्यूज आ रही है प्रॉप फर्म इंडस्ट्री के लिए। आपने देखा होगा MFF my forex fund already shut down हो चुकी है और अब ये एक नई फर्म जो कि एक शॉकिंग न्यूज है, ट्रू forex फंड, जो कि एक prop firm है, हंगेरियन बेस्ड यूरोप की prop firm है, जिसको MetaTrader ने ब्लॉक कर दिया है। क्या न्यूज है, क्या डिटेल में है, इन्होंने मुझे भी अप्रोच किया था प्रमोशन के लिए। मैं सारी चीजें डिटेल इस वीडियो में कवर करूंगा। अगर आप पहली बार इस चैनल पर तो प्लीज सब्सक्राइब the channel. चलिए चलते हैं वीडियो में। तो गाइज अगर आप true forex fund को यूज करते होंगे तो आपके पास एक इस तरीके का मेल आया होगा, जो आप मेरे पास यहाँ पर ईमेल देख रहे हैं। ऑलरेडी एमएफएफ शटडाउन के प्रोसीजर से गुजर रहा है, उनके ऊपर प्रोसीडिंग चल रही है, केस चल रहे हैं, पर ये केस थोड़ा डिफरेंट है। यहाँ पर मैं बताऊंगा जो मेल मेरे पास आई है और मैं आपके साथ शेयर करता हूं। तो true forex fund की तरफ से जो ईमेल आई है उसमें लिखा हुआ है, due to nonsense reason Meta Quotes, Meta Quotes जो फर्म है जो आपके M T four, M T five provide करती है, terminated ओवर लाइसेंस। तो true forex fund के जितने भी अकाउंट्स थे वो मेटा फोर, एम टी फोर या एम टी फाइव में चल रहे थे और वो सभी अकाउंट टर्मिनेट कर दिए गए हैं। तो अगर कोई भी यहाँ पर उनके अकाउंट को यूज कर रहा था, true forex fund का अकाउंट था, अब वहां पर आप ट्रेड नहीं ले सकते हैं। And therefore we have to freeze our service temporarily. Team is working hard to plan to continue providing our service. तो जितनी भी अकाउंट्स हैं, जिनके भी अकाउंट्स हैं वो फंडेड हैं या चैलेंज फेज में चल रहे हैं, वो सभी अकाउंट यहाँ पर टेम्परेरीली शट डाउन कर दिए गए हैं। तो, तो true forex fund यहाँ पर मेंशन कर रहा है कि ये जो मेटा कोट्स के प्लेटफॉर्म थे 2021 से इसको फॉलो कर रहे थे और इन्हीं में इसमें अकाउंट थे। अब यहाँ पर Meta Quotes did not give any prior warning, ये बोल रहे हैं कि यहाँ पर इन्हें कोई वार्निंग नहीं दी गई है मेटा कोट्स की तरफ से और सीधा और कोई भी चांस इन्हें प्रोवाइड नहीं किया है ताकि वो अपनी सर्विस को यहाँ पर कंटिन्यू रख सकें और कोई अपने अकाउंट किसी और ब्रोकर में वहां पर शिफ्ट कर लें। और यहाँ पर अब ये बोल रहे हैं we would like to assure that despite all the turbulence we will never back down, we वापस आएंगे और वी कोशिश करेंगे या तो ये MetaTrader से ही ये अकाउंट कंटिन्यू हो या फिर अगर इन्हें दूसरे ब्रोकर की सर्विस यहाँ पर लेनी पड़ी, अपने अकाउंट्स को वहां पर ट्रांसफर करना पड़ा, तो फिर वो सभी अकाउंट दोबारा से वहां पर दिए जाएंगे। तो अभी ये एडवाइस कर रहे हैं, अगर आप अपने अकाउंट में लॉगिन कर पा रहे हैं तो अपने ट्रेडिंग पोजीशन को फ्रीज कर दीजिए, या नहीं तो वो अपने आप यहाँ पर फ्रीज हो जाएगी। We would like to apologise there disaster force majeure event that occur due to reason beyond our control. Please note that the remaining payouts will be settled once the firm is unfrozen. तो अभी उनके जो पे आउट्स हैं वो भी यहाँ पर ब्लॉक हो चुके हैं। अगर आपका फंडेड अकाउंट था तो आपको कोई पेमेंट भी यहाँ पर नहीं मिलेगी जब तक वो अनफ्रोजन ना हो जाए। तो अभी ये कब तक होगा इसमें कुछ अभी यहाँ पर कह नहीं सकते हैं। ब्रोकर में ट्रांसफर होने के लिए भी टाइम लगेगा। अगर मेटा कोट्स ने इनको फ्रीज किया है या कोई दूसरे ब्रोकर में जाते हैं, काफ़ी यहाँ पर कॉम्प्लिकेशन रहती हैं। तो ये इशू डिफरेंट है, एमएफएफ की तरह नहीं है।
पर यहाँ पर वर्स्ट केस सिनेरियो ये बोल रहे हैं, if we have to migrate to another broker, we face an issue to offer symbol discrepancies, making open position migration challenge. Please close your position before market closure, otherwise they will be automatically closed. Once again, we keep in mind that as soon as the workaround is implemented, you will be able to continue the trading journey with True Forex Fund. Your support means a lot. तो जितने भी अकाउंट्स हैं सबके लिए मैं कहूँगा, जिनके फंडेड अकाउंट्स थे या चैलेंज चल रहे थे या जिन्होंने लिया हुआ था, उनके लिए एक बहुत ही बुरी खबर है। इवन प्रॉप इंडस्ट्री के लिए भी एक अनदर फॉर्म है ना, यहाँ पर आपको कोई भी वार्निंग नहीं मिलती है, इवन इन्हें नहीं मिली है तो जो ट्रेडर है उनके लिए तो और भी वर्स सिनेरियो है। true forex fund को मैं पहले से ही सपोर्ट नहीं करता हूं क्योंकि इनके ऊपर ऑलरेडी ये रेड लिस्ट में डाले हुए हैं सीएफटीसी, और इन्होंने मुझे अगस्त 23 में अप्रोच किया था कि मैं इनके साथ प्रमोशन करूं, इनके ऊपर वीडियो बनाऊं और ये मेरे साथ कोलैबोरेट करना चाहते हैं। पर जैसे आप जानते हैं कि मुझे पता था और मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाया कि ये सीएफटीसी में रेड लिस्टेड है, तो मैं इनके साथ कोलैबोरेट नहीं करना चाहता था। मैं मेल आपको दिखाता हूँ कि क्या मेरे पास ईमेल आई थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास जो ईमेल आई थी अगस्त 24 को लास्ट ईयर में 23 में, जहाँ पर इन्होंने मुझे मेरी ईमेल पर मुझे कांटेक्ट किया था, हाई there there is Peter, और ये इनका true forex fund की फर्म है जो अक्टूबर 21 से ऑपरेट कर रही है और इनके चैलेंज है और इतना इन्होंने ग्रोथ कर लिया 3 to 4। We continue to expand our horizon, we seeking build mutual benefit partnership और current collaboration including work with influencer review. तो we are eager to explore how we can tailor a special partnership deal with, the, with such both parties. And if you are interested joining for with us, feel free to reply on this email. तो मेरे पास इन्होंने अप्रोच किया था कि ये मेरे साथ कोलैबोरेशन करना चाहते हैं। तो जैसा आप जानते हैं कि मैं बिना किसी फर्म को ट्राई किए या जब तक मेरा उसके ऊपर ट्रस्ट ना हो मैं उसको प्रमोट नहीं करना चाहता हूँ, और मेरा आपके आपके प्रति भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि मैं आपके साथ जस्ट फीस के लिए या पैसों के लिए कुछ भी फर्म उसको प्रमोट करूं। जब तक मैं उसमें कन्विंस नहीं होता हूं तब तक मैं उसको वहां पर सजेस्ट नहीं करता हूं। पर इंडस्ट्री में कुछ भी हो सकता है, मैं अपनी तरफ से कोशिश करता हूं कि आपके साथ कुछ इस तरीके की फर्म को यहाँ पर प्रमोट ना करूँ। तो उन्होंने मुझे दोबारा से अगस्त थर्टी में मैंने कोई रिप्लाई नहीं दिया था, मेल की hello forwarding on this, have you had the time to consider this Peter. पर मैंने फिर यहाँ पर थर्टी अगस्त को सेम ही फिर इनको रिप्लाई किया, I am not interested at this time. तो मैं इनके साथ इंटरेस्टेड नहीं था। मैं इंटरेस्टेड क्यों नहीं था वो मैंने आपको ऑलरेडी एक वीडियो बताया है, बनाया हुआ है एफ टी एम ओ बैंड। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो वीडियो का नाम है F T M O banned, F T M O Indian traders क्या करें। तो इस वीडियो के अंदर मैंने बताया हुआ है कि क्यों मैं true forex fund के साथ नहीं गया था और क्या रीजन है कि true forex fund यहाँ पर प्रॉब्लम है और आने वाले दिनों में उनके साथ प्रॉब्लम हो सकती है। मैं आपके साथ ये वीडियो प्ले करता हूँ, आप यहाँ पर सुनेंगे तो आपको पता चलेगा कि true forex fund के साथ इशू क्या था।
अगर आप देखेंगे कि रिसेंटली जो true forex fund, एक ये अनदर prop firm है जो कि हंगेरियन prop firm है, एफटीएमओ है जो चेक रिपब्लिक फंड है, जो, जो दोनों यूरोप में आती हैं। तो true forex fund को सीएफटीसी जो कि यूएस की रेगुलेशन अथॉरिटी है, उन्होंने इसको रेड लिस्ट में डाला हुआ है। मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ।
तो यहाँ पर हम CFTC commodity future trading commission की वेबसाइट पर हैं, जिन्होंने केस एमएफ के अगेंस्ट में भी डाला था। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो true forex fund है, जो हंगेरियन फर्म है, और जो रेड लिस्ट में इन्होंने डाला हुआ है वो इन्होंने लास्ट ईयर से इसको डाला हुआ है। तो ये यूएस में ऑपरेट कर रही है और ये अपनी जो सर्विस है वो यूएस में अपनी सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं सीएफटी की जुरिस्डिक्शन में। तो commission has reveal that this entity is acting capacity appear to require registration but it is not registered within CFTC और इन्होंने इसको रेड लिस्ट में डाला हुआ है। तो जैसे कि आपने देखा इस क्लिप में मैं आपको बता रहा हूं कि सीएफटीसी से यूएस ने इनको रेड लिस्ट में डाला हुआ है। हालांकि यूरोपियन चेक रिपब्लिक कंपनी है, पर वहाँ पर यूएस के क्लाइंट इसको नहीं कर सकते हैं और रेड लिस्ट में इसको डाला हुआ है और फिर भी ये ऑपरेट कर रहे हैं। तो आने वाले दिनों में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम वहाँ पर हो सकती थी। तो इसी वजह से मैं इनके साथ कोई कोऑपरेशन नहीं चाहता था। भले ही ये बहुत ही अच्छी फर्म है, काफ़ी अच्छे क्लाइंट्स है, सेटिस्फैक्शन है, पर नहीं। पर अगर आप यहाँ पर देखेंगे इनकी वेबसाइट भी अगर आप देखेंगे तो सेम नोटिस जो ईमेल मेरे पास आई थी इनकी true forex fund से, सेम वही due to nonsense reason Meta code से इनके अकाउंट्स को ब्लॉक कर दिया है। अभी ऑपरेट नहीं कर रहे हैं। अभी फ्यूचर में क्या होगा कि ब्रोकर नए ब्रोकर में ये ट्रांसफ़र करें या इन्हीं के साथ सोल्यूशन करें, जिसमें काफ़ी टाइम लगने वाला है। ये सब चीज़ें एकदम से नहीं होती हैं, इसमें मंथ लग सकते हैं। अगर आपका अकाउंट है यहाँ पर तो फिर प्रॉब्लम है आपके साथ। तो मैं कहूँगा कि आप रेपुटेड प्रॉपर फर्म को ही चूज करें। किसी भी नई फर्म, कोई भी फर्म आ रही है, डिस्काउंट लेके आ रही है, आप उसमें एक साथ ज्वाइन करें। आपको पता है मैं केवल कुछ ही फर्म्स को यहाँ पर प्रमोट करता हूँ और उन्हीं के साथ मैं आपको एडवाइस करता हूँ कि आप अकाउंट लेना चाहते हैं फर्म्स में तो वहाँ पर लें, क्योंकि आप इतनी मेहनत करते हैं, फंडिंग चैलेंज पास करते हैं और फिर आपके साथ एमएफएफ जो my forex fund के साथ हुआ आपके अकाउंट चले जाएंगे, आपकी सारी मेहनत। सेम यहाँ पर true forex fund आपने मेहनत की, आपके अकाउंट चले जाएंगे, तो उस मेहनत पे पूरा पानी फिर जाता है। बाकी कुछ भी हो सकता है किसी फर्म के साथ, यहाँ पर कोई गारंटी नहीं ले सकता, पर जिस फर्म के साथ मैं एसोसिएटेड हूँ आप देख रहे होंगे फाइव परसेंटर या फिर द फंडेड ट्रेडर, ये दो फर्म है जो मुझे अभी तक अच्छी लगी हैं, जिसमें पे आउट भी टाइम से आ रहे हैं और सेटिस्फाइड कस्टमर हैं और काफ़ी अच्छे रिव्यूज़ हैं। और मैं भी दो दोनों फर्म्स को काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ। आप अकाउंट लेना चाहते हैं किसी फर्म्स में तो मैं कहूँगा कि आप दोनों फर्म्स में से किसी में भी अकाउंट ले सकते हैं। दोनों के लिंक मैं अकाउंट के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से आप डिस्काउंट भी ले सकते हैं, टेन परसेंट डिस्काउंट आपको मिलेगा दोनों फर्म्स में। तो इन फ्यूचर आप केयरफुल रहिए, जब भी किसी फर्म को चूज़ करें और एकदम से किसी भी न्यू फर्म के साथ ज्वाइन ना जाएं। जो फर्म्स काफ़ी टाइम से हो, मार्केट में हो, पे आउट दे रही हो, रिव्यूज़ अच्छे हो, तभी आप उस फर्म में अपनी कैपिटल लगाएं, क्योंकि आप अपनी मेहनत करते हैं और अगर आपके साथ ऐसा होता है आपके अकाउंट यहाँ पर होते हैं तो वो पूरी तरीके से ब्लॉक हो जाते हैं। तो देखते हैं इन फ्यूचर जो भी यहाँ पर एक्शन रहेंगे मैं आपके साथ यहाँ पर अपडेट करूंगा। और अगर आपको इस वीडियो से कुछ हेल्प मिली please like the video, subscribe कीजिए, कमेंट कीजिए, ताकि इन फ्यूचर मैं आपको टाइमली अपडेट देता रहूँ। अभी के लिए धन्यवाद, thank you, take care and good bye.